इस शाम को कॉंग्रेस अध्यक्ष जी ने एक बैठक बुलाया जिसमें कुछ सांसद और AICC के वरिष्ट पदादिकारी भी मौझूद थे इस बैठक में कॉंग्रेस संसदी अदल की अध्यक्षा श्रिमती सोनिया गांधी जी और पूर्व कॉंग्रेस अध्यक्ष और लोकसवा में प्रिपक्ष के निता राहुल गांधी जी भी मौझूद थे इस बैठक का विशाय था जो अभी अभी कुछी दिन पहले सुप्रिम कोर्ट ने निल्ने दिया है SCST सब कैटिगराइजेशन जो कहलाता है कोटा विजिन कोटा उस मुद्य को लेकर चर्चा हुई करीब डेड़ गंटे तक यह बैठक चली इसके बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष हमारे कॉंग्रेस राज्यों के मुख्यमंत्रियों से मुलाकात करेंगे और हमारे अलग-अलग देश अलग-अलग प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी जो है उनके नेताओं उनके अध्यक्ष से भी बात करेंगे और अगले कुछी दिनों में कॉंग्रेस पार्टी अपना फैसला तै करेगी इस निर्ड़े को लेकर पर दो बातें बिल्कुल साफ आज निकल कर आई जो पिछले करीब 6-7 महिने से राहूल गांदी जी कास सेंसस को लेकर जाती जन्गनना को लेकर जो बार-बार वो मांग कर रहे हैं हमारे चुनाव प्रचार में भी ये एक 25 गैरंटी ओं में से एक गैरंटी था कॉंग्रेस पार्टी की ओर से कि हम देश भर में राश्ट्रिय संस्था द्वारा हम एक जाती जन्गनना करवाएंगे उसकी मांग को लेकर आज फिर से बात हुई कि जाती जन्गनना करना अनिवार्य है बहुत जरूरी है और जूसरी बात जो है जो हमने गैरंटी दी थी हमारे चुनाव प्रचार में जो कर बात परिश्ट का सीमा लगाया गया है दलित अधिवासी और OBC आरक्षन को लेकर SC ST और OBC के आरक्षन को पचास परसंट का सीमा जो लगाया लगा लगा गया उस पर जो हमने मांग की है राहूल गांदी जी ने भी की है हमारे कॉंग्रेस अध्यक्ष ने की है कि हमें एक संविधान का संशोधन लाना चाहिए ताकि ये पचास परतिशट सीमा हटाया जाए पर इसके बाद ये तैह हुआ कि कॉंग्रेस अध्यक्ष हमारे मुख्यमंत्रियों से हमारे पीची सी अध्यक्षों से और समाच के विभन सिविल सोसाइटी संस्ताओं से भ स्प्रीम कोड के वर्डिट को लेकर उसको उस पर हम को हम अंतिम रूप देंगे और जब ये तैह होगा तब हम आपके सामने ये रखेंगे इसके अलावा और कुछ नहीं डिसकस हुआ जैसा कि मैंने कहा ज्यादा समय हमने जाती जन्गनना को लेकर इसी बर बात की और ये बात धोराया गया सभी जो आज बैटक में मौजूद थे उन्होंने कहा कि हमें इस पर और जोर लगाने की जरूरत है कि जाती जन्गनना साम पॉंटी हमने दी थी राहुजी ने दी थी कॉंग्रेस अध्यक्ष ने दिया था उसको हम दोराएंगे पार्लेमेंट के अंदर पार्लेमेंट के बाहर। सुप्रीम कौट में जो फैसला दिया सब क्या चर्चा हुई आपको सब क्या चर्चा हुई है आज बैठक हुई है हमने जाती जन्गरना को की मांग को दोराया है कॉंग्रेस अधियक्ष ने सब की बात सुनी अभी हमारे मुख्यमंत्रियों से बात करेंगे हमारे PCC अधियक् है आज आज से रोज कॉंग्रेस अध्यक्ष अलग-अलग लोगों से मुलाकात करेंगे पर ये बात स्पष्ट है कि जाती जन गरना कराना बहुत जरूरी हो गया है और जो संविधान में संछोदन लाना है 50% सीमा जो लगाया गया है अनुसूचित जाती अनुसूचित जन ज जाती और OBC वर्गों के आरक्षन को लेकर उसके उसमें संविधान लाने की बहुत जरूरत है